Hi everyone, welcome to Prolife. आपको फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, बात करेंगे इस वीडियो में Sompraz L के बारे में, जानेंगे ये क्या है, किस चीज़ में आप इसको इस्तेमाल करेंगे, कैसे यूज करेंगे, क्या डोज रहेगा, क्या क्या साइड इफेक्ट होगा इसको लेने से, पूरा डिटेल्स में जानेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, Sompraz L जो कि सन फार्मा का द्वारा बनाया हुआ एक प्रोडक्ट है, कंपोजिशन के बारे में देखा जाए, कंपोजिशन आपको इसमें esomprazole 40 एम जी और levosulpride twenty five, twenty five M G तक आपको इसमें मिलेगा। तो बात करेंगे कुछ एमआरपी के बारे में, देखा जाए कितने प्राइस में ये आपको मार्केट में मिल जाएगा। लगभग ये थोड़ा ज़्यादा कॉस्टली हो सकता है, ये आपको टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास आपको मिल जाएगा। और बात किया जाए कुछ अदर ब्रांड की, देखिए जैसे कि इसोमाक एल और इसोज एल और इजराइल, ऐसे कुछ करके आपको मार्केट में ये esomprazole और levosulpride की कंपोजिशन वाला दवाई मिल जाएगा। तो ये थोड़ा हाई कॉस्ट भी हो सकता है। तो इस वीडियो को डीपली जाएंगे, बात करेंगे esomprazole के बारे में और levosulpride के बारे में, ये दोनों कंपोनेंट्स के बारे में विस्तार से जानेंगे। Esomeprazole आप लोग जानते हैं ये एक प्रकार की प्रोटॉन पंप इनहिबिटर है, यानी आप लोग जो आसान भाषा में देखा जाए तो गैस में होने की वजह से आप इसको इस्तेमाल करते हैं। गैस, गैस्ट्राइटिस, एसिडिटी की समस्या अगर आपको है तो आप इसको इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि आपकी पैंटोप्राजोल, रैबिप्राजोल, ऐसे ही esomprazole. और दूसरी कंपोनेंट्स इसमें जो है ये है levosulpride, जो कि एक एंटी साइट्रो साइकोटिक ड्रग है। और ये इसकी वर्क के बारे में देखा जाए, ये किस है कि आपके शरीर में जो एसिटाइल कोलाइन जो केमिकल मैसेंजर होता है उसकी रिलीज को ये बढ़ा देता है, और यही एसिटाइल कोलाइन आपके शरीर में स्टोमक और आपके इंटेस्टाइन के मूवमेंट को बढ़ा देता है, और जिसके वजह से आपके पास हो रहा acid reflux की समस्या से आपको मुक्ति मिलता है। तो ये इसी प्रकार से आपके शरीर में काम करता है। तो बात करेंगे ये दोनों कंपोनेंट्स को जब मिलाया गया है तो कुछ खास वजह से ही मिलाया गया है। तो दोनों कुछ अलग-अलग ग्रुप के ड्रग है, तो इन दोनों को मिलाया गया, क्यों मिलाया गया और किस काम में आता है, तो बात करेंगे इस वीडियो में, तो देखते रहिए। Sompraz L ये कौन सी परिस्थिति में हम यूज करेंगे, देखा जाए फ्रेंड्स ये है जी आर डी यानी गैस्ट्रो एसोफागस रिफ्लक्स Disease, यानी आप acid reflux की कंडीशन में हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और दूसरा है peptic ulcer disease, जो कि ज़्यादातर आपके एच पाइलोरी इन्फेक्शन की वजह से आपको हो सकता है।
और इसको छोड़ के इसके साथ साथ कुछ कंडीशन आपको हो सकता है, जैसे कि heartburn की समस्या हो या एसिडिटी की समस्या तो आपको हो, होता ही है, और उसके साथ साथ stomach pain या स्टोमक क्रैम्प या irritation वगैरह आपको हो सकता है। तो इस कंडीशन में हम Sompraz L टैबलेट को इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करेंगे डोजेस क्या रह होता है। डोज दिन में एक बार आपको एम्प्टी स्टोमक अर्ली मॉर्निंग आप इसको ले सकते हैं, और इसके इसको लेने के बाद आधा घंटे के अंदर आपको फूड जरूर लेना है। तो बात करेंगे कुछ साइड इफेक्ट के बारे में। जनरली कुछ नोजिया, वोमिटिंग या अपसेट स्टोमक या stomach pain हो सकता है, या कॉन्स्टिपेशन वगैरह आपको होने के चांसेस, हेडेक या फ्लैटुलेंस की समस्या आपको हो सकता है। तो फ्रेंड्स, ये था Sompraz L capsule के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। उम्मीद है ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए इन्फॉर्मेटिव जरूर होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, चैनल पे नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करना। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा आपके दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना, ताकि उनको भी कुछ बेनिफिट जरूर मिले। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और ऐसे ही प्रो लाइफ देखते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।